नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel stock news by RB में। तो दोस्तों, तीन टाटा स्टॉक के बारे में बताएंगे, स्प्लिट के बारे में बताएंगे, पैसा आने वाला है उसके बारे में बताएंगे, पैसा इन्वेस्टमेंट होने वाली है। स्प्लिट का मीनिंग बता देता हूँ, किसी के पास एक स्टॉक हो उसकी जगह पांच स्टॉक दे दिए जाते हैं, स्टॉक की वैल्यू पांच गुना कम कर दी जाती है। स्प्लिट का मतलब यही है कि उसकी फेस वैल्यू को कम कर देना, और जो करोड़ों रुपए आना है वो अलग बात है। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए, सबसे पहला स्टॉक होगा टाटा स्टील। टाटा स्टील की रिकॉर्ड डेट को फिक्स कर दिया गया है स्टॉक स्प्लिट की। तो इसी न्यूज़ का इंतजार था लोगों का। एक्चुअली में जब स्प्लिट की डेट आ जाती है तब स्टॉक में तेजी आनी शुरू होती है। तो उनतीस जुलाई रखा गया है, तो जिसमें तेजी देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में, ये ध्यान रखिएगा। उनतीस जुलाई तक आठ सौ पचासी पे आज के दिन में इसके टारगेट्स वैसे भी तेरह सौ तक के दिए गए हैं। तो देखिए, तेजी आनी संभव है इस टाइम में, तो कोई बड़ी बात नहीं अगर तेजी आती है तो। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट हाँ तेजी की पूरी उम्मीद है। दूसरी, टाटा पावर का अगर मैं कहूँ तो पिचहत्तर हजार करोड़ का कैपेक्स प्लान है। इसी बात का इंतजार बहुत टाइम से चल रहा था कि ये कैपेक्स प्लान कब आएगा, कितना इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं रिन्यूएबल में। अगर ये रिन्यूएबल में पैसा नहीं लगाते तो ये स्टॉक डूब भी जाता, ये सच्चाई है। दो सौ बीस से जो आज खड़ा है ये स्टॉक सौ रुपये भी, भी चला जाता, तो खरीदने का फायदा नहीं है अगर वो रिन्यूएबल पे इन्वेस्ट नहीं करने वाले थे तो। बट रिन्यूएबल पे इन्वेस्ट करने वाले हैं तो फ्यूचर बहुत शानदार हो सकता है। तो आने वाले महीने में इसमें भी तेजी देखने को मिल सकती है। कोई रिकमेंडेशन नहीं है फिर कहूंगा, बट आज स्टॉक में जान दिखाई दे रही है इस खबर के आगे। तो टाटा मोटर्स की सेल्स इंक्रीज हो रही हैं, कहाँ पे एक्चुअली में ग्लोबल भी हो रही है, लोकल भी हो रही है, तो दोनों तरफ से अब फायदा होना शुरू होगा, क्योंकि ग्लोबल सेल्स की वजह से इसमें प्रेशर था, वो प्रेशर शायद ईज आउट हो जाएगा, तो इसमें भी तेजी देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। तो स्टॉक्स याद कर लीजिए, Tata power, Tata Motors, Tata steel. देखिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट स्टॉक्स में खबरों के बेसिस पे और खुद बेसिक्स के बेसिस पे आप अगर सोचेंगे तो तेजी आ सकती है। तो प्लीज स्टडी करके इन्वेस्ट कीजिएगा अगर आपको सही लगता है तो। धन्यवाद।